बेटी एक आशीरवाद होती है एक लक्षमी जो घर में रोश्णी और सम्रिद धिलाती है ये कहावत हमारे देश में बहुत मशूर है हमारा मानना है कि बेटियां खुशियां और किस्मत लेकर आती है वो अपने प्यार और अपना पन से घर को खुशियों से भर देती है प्रतिय संस्कृती में बेटियों को एक खास दर्जा प्राप्त है उन्हें देवी लक्षमी का ही रूप माना जाता है लक्षमी धन और सम्रिद्धी का प्रतीक है उसी तरह बेटियों को भी परिवार के लिए सौभाग्यशाली माना जाता है परंपरागत रूप से बेटि के जन्म पर बहुत खुशी मनाई जाती है यह परिवार के लिए एक साथ आने और खुशियां मनाने का समय होता है आज बेटियां हर क्षेत्र में बंधन तोड रही है और बुलंदियां छू रही है वे अपने सपनों को साकार करने के लिए हर संभव प्रयास कर रही है चाहे वे शिक्षा का क्षेत्र हो खेल का मैदान हो या फिर कला और संस्कृति का मंच हर जगह बेटियां अपनी पहचान बना रही है वो डॉक्टर, इंजीनियर, वैज्यानिक और नेता बन रही है वे समाज के हर कोने में अपनी उपस्थिती दर्ज करा रही है और अपने कारियों से समाज को नई दिशा दे रही है उनकी मेहनत और समर्पन का परिणाम है कि आज वे हर क्षेत्र में अग्रणी भूमिका निभा रही है वो हर क्षेत्र में अपनी काबिलियत साबित कर रही है उनकी सफलता की कहानियां हमें प्रेरित करती है और यह दिखाती है कि अगर हम ठान ले तो कोई भी लक्ष असंभव नहीं है उनकी उपलब्धियां हमें गर्व महसूस कराती है और हमें आगे बढ़ने की प्रेरना देती है हम अपने आसपास ऐसी बहुत सी बेटियों को देखते हैं जो अपने परिवार को ऊपर उठा रही है विनकेवल अपने करियर में सफलता प्राप्त कर रही है बलकि अपने परिवार के लिए भी एक मजबूत सहारा बन रही है उनकी महनत और समर्पन का परिणाम है कि उनके परिवार का नाम रोशन हो रहा है वो अपने माता पिता और भाई बहनों के लिए कड़ी महनत कर रही है उनकी महनत और समर्पन का परिणाम है कि उनके परिवार का नाम रोशन हो रहा है वे अपने परिवार के लिए एक मजबूत सहारा बन रही है और अपने परिवार को उपर उठा रही है वो अपने परिवार का नाम रोशन कर रही है उनकी महनत और समर्पन का परिणाम है कि उनके परिवार का नाम रोशन हो रहा है वे अपने परिवार के लिए एक मजबूत सहारा बन रही है और अपने परिवार को उपर उठा रही है ये बेटियां हम सब के लिए प्रेरणा है उनकी महनत और समर्पन का परिणाम है कि उनके परिवार का नाम रौशन हो रहा है वे अपने परिवार के लिए एक मजबूत सहारा बन रही है और अपने परिवार को ऊपर उठा रही है वो हमें दिखाती हैं कि अगर हम मन में ठान लें तो कुछ भी असंभव नहीं है उनकी नहिनत और समर्पन का परिणाम है कि उनके परिवार का नाम रौशन हो रहा है वे अपने परिवार के लिए एक मजबूत सहारा बन रही है और अपने परिवार को ऊपर उठा रही है बेटियां सिर्फ बेटियां नहीं होती वो तो परिवार की नीम होती है वो अपने माता-पिता का ना सिर्फ भावनात्मक रूप से बलकी आर्थिक रूप से भी साथ देती है चाहे वो अपने करियर में कितनी भी व्यस्त क्यों न हो वो हमेशा अपने परिवार की जरूरतों को प्राथमिकता देती है वो हर सुख दोख में अपने परिवार के साथ खड़ी होती है जब भी कोई मुश्किल समय आता है बेटियां अपने परिवार को संभालने में सबसे आगे होती है वो देखभाल करने वाली, सुनने वाली और समस्याओं का हल निकालने वाली होती है उनकी संवेदन शीलता और समझदारी परिवार के हर सदस्य को सुकून देती है बेटियां अपने परिवार में एक अनोखा नजरिया और संवेदन शीलता लाती है उनकी उपस्थिती से घर में एक सकारात्मक उर्जा का संचार होता है वो एक खुशाल और प्यार भरा माहौल बनाने में मदद करती है उनकी हंसी और खुशियों से घर का हर कोना रोशन हो जाता है उनकी दृड़ता और संघर्ष शीलता सब को प्रेड़ना देती है उनके संघर्ष और मेहनत से हम सब को सीखने को मिलता है कि कैसे हर मुश्किल का सामना करना चाहिए वो हमें प्यार और त्याग का असली मतलब सिखाती है उनके बिना परिवार अधूरा है और उनकी मौझूदगी से ही परिवार पूरा होता है बेटियां सच में परिवार की जा होती है Section 5 Balancing Act, Work and Family बेटियाँ काम और परिवार को संतुलित करने में माहिर होती है वो अपने करियर को संभालते हुए अपने परिवार का भी पूराध्यान रखती है वो हर काम एक साथ करने में माहिर होती है वो अपनी रसोई की रानी और अपनी कम्पनी की CEO दोनों ही होती है वो पारंपरिक और आधुलिक दोनों ही भूमिकाओं में उत्कृष्च प्रदर्शन करती है जीवन के विभिन पहलूं को संतुलित करने की यह क्षमता उनकी दाकक और द्रड संकल्प का प्रमाण है वो पुरुशों और महिलाओं दोनों के लिए प्रेरणा है Section 6 The Unconditional Love of a Daughter एक बेटी का प्यार में स्वार्थ होता है वह अपने माता-पिता के लिए एक सची दोस्त होती है जो हर मुश्किल घड़ी में उनके साथ खड़ी रहती है उसकी मुस्कान में एक जादी होता है जो हर दर्द को भुला देता है वो अपने माता-पिता और भाई बहनों से पूरे दिल से प्यार करती है उसकी हंसी घर को खुशियों से भर देती है वो अपने परिवार के लिए एक प्रेरणा स्रोथ होती है जो हर दिन उन्हें आगे बढ़ने की ताकत देती है वो हमेशा मदद के लिए तयार रहती है चाहे हाथ बंटाना हो या फिर कंधे पर सिर रखकर रोने देना हो उसकी समवेधन शीलता और समझदारी उसे परिवार का सबसे प्यारा सदस्य बनाती है वो अपने माता-पिता के लिए एक सहारा होती है जो हर मुश्किल में उनका साथ देती है वो हमारी जिंदगी में खुशियां और हंसी लाती है उसकी उपस्थिती से घर में एक सकारात्मक उर्जा का संचार होता है वो अपने परिवार के लिए एक खुशियों का खजाना होती है जो हर दिन को खास बनाती है वो अपनी उपलब्धियों से हमें गर्व महसूस कराती है उसकी मेहनत और समर्पन से हमें प्रेरणा मिलती है उसकी सफलता हमारे लिए गर्व का विशे होती है जो हमें उसकी परवरिश पर गर्व महसूस कराती है वो एक बादलों भरे दिन में सूरज की तरह होती है उसकी मुस्कान से हर अंधेरा छंट जाता है वह अपने परिवार के लिए एक रोशनी की किरन होती है जो हर मुश्किल को आसान बना देती है एक बेटी और उसके परिवार के बीच का बंधन अटूट होता है यह बंधन समय के साथ और मजबूत होता जाता है यह एक ऐसा बंधन है जो हर मुश्किल को पार कर सकता है यह प्यार, सम्मान और समझ का बंधन होता है यह बंधन हर दिन को खास बनाता है एक बेटी का प्यार अपने परिवार के लिए एक अनमोल तोहफा होता है जो हर दिन को खास बनाता है सेक्शन सेवन इंपाउरिंग दॉर्टर्टर्स, इंपाउरिंग ससायटी आईए, हम सब मिलकर अपनी बेटियों का समर्थन करने और उन्हें सशक्त बनाने का संकल्प लें सेक्शन एट, सेलेबरेटिंग दॉर्टर्स एवरी डै हर दिन बेटियों का जश्न मनाने का दिन है आईए हम उन्हें प्यार करें, उनका सम्मान करें और उनका गर्व करें वो हमारा भविश्य है, हमारी आशा है, हमारा गौरव है आईए हम एक ऐसा संसार बनाएं जहां हर बेटी एक लक्ष्मी की तरह चमक सके बेटियां एक आशीपाद को हमेशा संजोगे